आईये एस असोसेशन लिट्री सोसेटी का कारेकरम तस्फीरों से टेक नोहम्ब में बिना हुई चान्दी चोक और कनोट प्लेस की कहानिया इतिहास का रेवं लेखे का डॉक्टर लिडल ने दिल्ली का बताया इतिहास आईये एस असोसेशन लिट्री सोसेटी का कारेकरम तस्फीरों से टेक नोहम्ब में बिना हुई चान्दी चोक और कनोट प्लेस की कहानिया इतिहास का रेवं लेखे का डॉक्टर लिडल ने दिल्ली का बताया इतिहास राजस्थान आईये एस असोसेशन की लिट्री सोसेटी की ओर से शनिवार सायम को यहां शाला अना सिंस्थानिक शेत्रस्थ तेकनोहब भवन में जानी मानी इतिहास का रशोद करता एवं लेखक डॉक्टर स्वतना लिडल अपनी रचनाओं चान्दी चॉक्ट दा मुगल सिटी ओफ ओल देहली और कनोट प्लेस एंग ता मेकिंग अफ न्यू देहली पर श्रोदाओं से मुखातिब हुई तिकनोहम्प में आयो जितिस कार्यक्रम में डॉक्टर लिडल ने तस्फीरों के माध्यम से दिल्ली के 300 वर्ष पुराने इतेहास को बया किया उन्होंने अपनी रचनाओं में पुराने दिल्ली एवं वर्तमान दिल्ली के स्वरूप का तुलनात्मक धंग से अध्यन कर उसके वैग्यानिक स्वरूप को तस्फीरों के माध्यम से प्रकट करते हुए मनुरंज धंग से कहानी का रूप दिया है डॉक्टर लिडलने दिल्ली के तेहा सिक्धरोहर के प्राचीन तम एवं दुरलब चित्रों को दर्शाते हुए 1857 का मान्चित्र पुरानी पेंटिक्स यमुना नदी से होने वाले परिवहन चान्नी जौक्व कनाद प्लेस के उद्भव से लेकर उनके वर्तमान स्वरूब मुगल काल की प्रशासने क्वेवस्था वास्तु कला लाल किला दीवाने आंग दीवाने खास तख्ते ताउस लोधी गार्डाओ जैन टेंपल राष्ट्रपती भवन जौर्ज पंचम का बुद्पुराने किले में पुक्के बजार, शरनार्थी कैम्प, वर्तमान लुटियन्स जोन राय सिना हिल्ज इत्यादी प्राचीन धरोहिरों के इतेहास को रोचेक्टा के साथ संजोया है असोसियेशन की लिटरी सेक्रेटरी मुप्ता सिनानी कहा की डॉक्टर लिडल ने दो दशकों तक शोध के द्वारा तेहास केवं अकादमिक पुस्तक की रचना की है जो इतेहास का अध्यन करने वालों के लिए बहु उप्योगी है उन्होंने कहा की लिखेका ने जैपुर और दिल्ली की वास्तु कला में संबंध को बहतरी न्धंग से बताया है और जिससे कोई भी व्यक्ती आसानी से इंद्रप्रस्थ से लेकर वर्तमान दिल्ली तक की विकास गाथा को समझ सकता है उन्होंने कहा की डॉक्टर लिडलने दोनों कृतियों को इतिहास की सामान ये जानकारी रखने वाले आम व्यक्ती तथा आकदमिक रूप से इतिहास का अध्यन करने वाले छातरों के लिए दिल्ली के समरिद्र तेहास और मुगलों तथा अंग्रेजों के जमाने के किस्सों को प्रमानिक तरीके से प्रस्तुत किया है जैपूर के साहित्य प्रेमियों के लिए आयोजनों की कड़ी में एससियेशन का यह तीसरा कारिक्रम था कारिक्रम के दौरान अर्पना आंध्रे क्योरेटर सिटी प्लेस म्यूजियम जैपूर ने डॉक्टर लिडल से उनकी रचनाओं पर समवाद किया तथा पुस्तक के अंच्वे पहलियों पर चर्चा की कारिक्रम में वरिष्ट आये एस आरेएस लेखा सेवा एवं बड़ी संख्या में साहित्य अप्रेमी उपस्थित थे